तो सबसे पहले आप लोगों को मेरी तरफ से करवा चौत की दे सारी शुब काम नाए आज है करवा चौत और अभी न मैं नहा कर आ गई हूं और लालभी मुझे काफी काम करना है काफी तयारिया कर ली है तो हो सबता है कि आज में आप लोगा के ज्यादा कुछ नहीं करते हैं क्यूंक Filipino है अकेली हूं और सारी तयारिया Phi करनी है म आज मुझे मार चीट जाना है कुछ समान मुझे मंगाना था नहीं आपाया है तो अभी मुझे मार केट भी जाना है फिर उसके बाद वापस आकर अपनी घर में जो फूजा पार्ट की तियारी करनी है खाना वगेरा बनाना है तो आज की वीडियो कैसे शूट कर पाती हो आप लोगों के लिए वैसे कोसिस रहेगी कि थोड़ा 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 अंस में सब अपनी जो भी पूजा पार्ट ज अपनी जो कोड़ेगा तो आज और आज का दिन वैसे भी बहुत सपेशल होता है फ्रेंड वोगों के लिए पूरे साल हम इसका इंतिजार करते हैं आज की दिन का और ये दिन जो है ना हर सुहागन के लिए स्पेशल होता है तो मितल सुहागन चाहती है इस दिन को सेलिब्र वॉर्णिंग से ही अपना ब्लॉग स्टाट कर लेती हुआ कि तो अगर नहीं भी कुछ रिकॉर्ड कर पाऊंगी न तो जो भी पूजा पाट कर रहेगा वह में डाल पाऊंगी तो देखती हूं मैं आप लोगों के लिए साम की रिकॉर्डिंग कैसे क्या कर पाती हूं कि नही जैसे भी होगा फ्रेंड्स में आप लोग के लिए जरूर करूंगी थोड़ी बहुत तो बताईएगा जरूर की व्लॉग कैसा लगा आप लोगों को तो क्योंकि ना अभी मुझे यह है डाउट है थोड़ा सा एक तो सबसे बड़ा डाउट लाइट को होता है ना हमारे लाइट वक्त पे बहुत ज्यादा धोका देती है तो इसलिए मुझे सबसे जादा थोड़ा सा डर लग रहा कि देख पतर ही देखते हैं बना भी पाती हू क्या बताऊं ओफ हो गया था जो भी एक्साइटमेंट ही सारी मेरी खतम हो गई थी उसी चकर में और आग्यों मुझे वही डर लग रहा है कि देखते हैं लेकिन चलो भवान करें लाइट वगेरा रहे सब कुछ और मेरा जो वीडियो है वो भी बन जाए तो चलिए ठीक है मैं कर लेती हूं अपनी पूझा वगेरा जो होती है मॉर्णी की फिर मैं देखती हूं जैसी वक्त मिलता है मैं आप लोगों से बात करूंगी तो ठीक है मिलती हूं आप लोगों से बात में तो यह देखिए फ्रैंस कुछ इस तरीके से तयारियां की थी मैंने चौकी मेरी एंधनी थी नई सारा समान नहीं आपाया नहीं तो में थोड़ा समान रख दिया है यहां पर और मेरी पूझा बवागों से मित्फाय और अगरव कहा डोसयर है। ऩह सब्सका है। मैं दोटा अबना वह थियां। मैं जुतना नय जुता हैं। यह उ भने दानों मालने लगता है। पूजब बनाए जाता है और उसके अलावा जो पूजब पूजब नहीं जाता है तो उसके अलावा चांद सूरज ये सब बनाया जाता है तो मेने सब बनाकर पहले ही रख लिया था ना तो उसके अलावा मीठे पुवे अनी की हमारे यहां बरिया कहा जाता है उसको और पूरी है फरा है यह सब चीज़े भोग लगता है मतलब करवा माता को मतलब माता को वहा बनाने को आप लो कुछ भी बना सकते हो तो यह में राज़ बड़े और यहां पर जो हैं और कोई नहीं रहता है सिर्फ मैं ही अकेले रहती हूं करवा चौत कबरत और यह देखिए मेरी सास थी मैं इनको गौरी जी का सिंदूर इनको भी लगा रही थी तो आई हुई हैं वो भी आती हैं आज के दिन तो अपकी भी उनको तवेद भी नहीं ठीक बड़ा मुस्किल लग रहा था लेकिन फिर भी उन्होंने का नहीं मैं चलूंगी और वो आ गई थी भी या उनको छोड़ गए गाड़ी से तो अभी यह देखिए भोग लग जाया है उनका तो भोग में फल वगेरा भी लिये जाते हैं जो भी अपने मौसमी फल होते हैं उ तो हर किसी के थोड़ा भोग तो बदलाव होता ही है कोई कैसे करता है पूजा कोई कैसे करता है फ्रेंड्स तो अगर कोई गलती हो गई होगी ना तो उसके लिए प्लीज इंग्नॉर करिएगा तो चलिए ठीक है मैं लगा देती हूँ म्यूजिक आप लोग म्यूजिक हुआ हुआ है और अब नदी हां पार फ्रेंड्स जो मेरी जिठानी के लड़की है वो सुना रही है हम लोगों को मुझे कथा हुआ और क्वी कथा या तो खुदपढ़ हो या कोई सुनाद या ज्यादा अच्छा है तो फिलाल वही सुना रही है जो कर्वा चॉत की कहानि ना सुना रही है इस चेके पर सुना रही है इस सब्लकार नाचना एक पर भी सुना नो अरय है तो फ्रेंड्स जो अब आप यहां पर पूरी हो गई है तो आप आ गई है आर्ती की बारी और आ तो अब कर रही हूं मैं आर्ती ट्यारी और पीछे देखे हजबंड मेरे लेटे हुए हैं उनकी तबहत नही ठीक रहती है जो मेरे पूराने सबस्क्राइबर है वो जानते हैं कि husband मेरे बिमार रहते हैं तो फिलाल अभी लेटे हुए हैं ठंड का मौसम तो आ ही गया है न फिर और जो patient है उसको तो फिर जादा ही ठंड लगती है न तो अभी फिलाल यहां पर मेरी शास बैठी हुई है मेरे जीट की दोनु बेटियां बैठी हुई है बेट अभी आर्थी शुरू हो गई है तो चलिए कर लेते हैं आर्थी फिर उसके बाद करेंगे हम अपने चांद की आर्थी तो फ्रेंड्स अभी बारी आजाती है हमारी चंद्र मा की पूजा की लेकिन उसकी क्लिप नहीं मैं एड पाई पाई फ्रेंड्स तो फिलाल भी तो नहीं उसकी आर्थी में उतार रही हूं फिलाल अभी और इजगे ना फ्रेंड्स काफी फनी हो गया था सीन यह देगिए तो मैंने अाँ मूट कर दी है वाज तो अभी फिलाल मैंने इनकी आर्ती उतार ली है इनका आशिरवाद भी ले लिया है तो कहते है ना जिनकी पूझा होती पहले उनको भूग लगाना चाहिए तो पहले मैं उनको किला दिया है तो अब ये मेरा ब्रत खोलेंगे तो इन्होंने भी पहले मुझे कहा कुछ खा लो डायरेक्ट पानी क्योंकि ना मेरी तबित जो है एकदम से खराब होने का डर रहता है अगर खाली पेट पानी पी लेती हूं तो तो फिलाल इन्होंने पहले मीठा खिला है उसके बाद पानी तो फिर फूरा दिन फास्ट रखो ना तो ऐसे भी थोड़ा सा वीखने सा फील होता है ना तो वह कपड़े हैवी साड़ी हैवी च्वेल्री और मैकप ना वह भी बड़ा आजीब सा लग रहा था पूजा पार्ट हो गई थी मैंने का चलो अब इसे चेंज कर लेते हैं पहल लेकिन फिर बी जो भी जितनी लाइट थी मैंने उसमें बनाने की काफी कोसिश की है फ्रेंड्स कुछ क्लिप जो थी वह नहीं एड़ हो पाई हैं उसमें क्योंकि रिकॉर्ड ही नहीं हो पाई थी जैसे की चल्ली से चान देखने वादी क्लिप क्योंकि उपर काफी अंधे तो आपने चांद की जब मैंने डाल दिया है तो आइब की वीडियो आप सबको पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जुरूर कर दीजेगा और अगर चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूलें जिससे कि में जो भी कोई नई वीडियो डालो तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को तुरत मिल जाए तो ठीक है फ्रेंड्स मिलती हूं मैं आप लोगों से अपने अगले ब्लॉग में तो यह देखिए फ्रेंड्स फेश ब्लॉड़ से अपने देखिए लोगों को तुरत में भी को तो यह दो मिलती है।